हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। मेरा नाम है कुलदीप और आप देख रहे हो Rail Info TV. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हाल ही में साउथ वेस्टर्न रेलवे के Mysore Division में JEPway के एग्जाम के बारे में, जो कि 16 नवंबर 2021 को हुआ था। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, लगभग जितने भी डिवीजन है Indian Railway में, सभी में जितने भी JEPway की पोस्ट होती है उनका 20% रिजर्व होता है डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स के लिए, 20%, ताकि वो एग्ज़ाम देकर प्रमोशन पा सके और JEPway की जॉब ज्वाइन कर सके। दोस्तों, इसी कड़ी में Rail Info TV कई सारे डिवीजन्स के क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी ला चुका है, जिसमें हुबली डिवीज़न, मैसूर डिवीज़न और Raipur division, Jaipur division, Bhusawal division, Mumbai division, Chennai division, इन सभी के क्वेश्चन पेपर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर चेक कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप JEPway की तैयारी कर रहे हो तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पुराने क्वेश्चन पेपर सोल्व करना पड़ेगा, ताकि जो इनमें कंटेंट होता है, जो क्वेश्चंस आते हैं सभी डिविजन्स में, चाहे कोई सा भी डिवीजन हो, उसमें JEPway का जो पेपर आता है उसमें 70 टू 80% कंटेंट म्यूचुअल होता है, यानी कि सभी सभी डिविजन्स में क्वेश्चंस घूम फिर के रिपीट होते हैं। इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पुराने पेपर्स का सोल्व करना चाहिए और एक एक क्वेश्चन का एनालिसिस करना चाहिए। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की बिना किसी देरी के। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, हम क्वेश्चन नंबर 26 से स्टार्ट करेंगे, because ये सेकंड पार्ट है, इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी अपलोड किया कर दिया गया है, जो आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर चेक कर सकते हो। दोस्तों, उस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 25 तक कवर किया था और आज की इस वीडियो में कवर करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर क्वेश्चन नंबर 50 तक, ताकि वीडियो की लेंथ भी ज़्यादा नहीं रहे। दोस्तों, I hope आपको पिछला पार्ट में कोई कन्फ्यूजन होगा तो आप इसमें भी comment करके बता सकते हैं। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर 26 है। क्वेश्चन नंबर 26 है, SWR ट्रैक में बकलिंग खतरे की सूचना मिलने पर गैंगमेट को इस संदिग्ध क्षेत्र के दोनों ओर ट्रैक का SWR ट्रैक में बकलिंग खतरे की सूचना मिलने पर गैंगमेट को इस संदिग्ध क्षेत्र के दोनों ओर ट्रैक। अब देखो, कभी-कभी क्या होता है कि हिंदी में जब इसका ट्रांसलेशन किया जाता है तो लाइनें भी रिपीट हो जाती है। इस पेपर में ज़्यादा हुआ ऐसा, ये दोनों लाइन एक ही है, तो इसका मतलब जब बकलिंग हो जाती है ट्रैक पर तो गैंग मेट को दोनों ओर के कितने मीटर तक उसका जो जहाँ पे वो जोन होता है ना, सस्पेक्टेड जोन, जहाँ पे बकलिंग हुई है, उसके दोनों साइड कितने मीटर तक उसका अच्छे से निरीक्षण करना चाहिए। दोस्तों 100 मीटर तक। Option A will be the right answer. Question number 26, option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 27, दो अलग अलग रेलखंडों को जोड़ने के लिए उपयोग की जाने वाली फिश प्लेट का नाम क्या है? दोस्तों, कॉम्बिनेशन फिश प्लेट बोला जाता है उसको। Option A is the right answer. Question number 27, option A is the right answer.
चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 28। उच्च आवर्ती कंपन झटके को अवशोषित करने और शोर को कम करने के लिए रेल के नीचे डैश का उपयोग किया जाता है। यानी कि जो वाइब्रेशन होता है जब ट्रेन ट्रैक पे से गुजरती है और जो झटके लगते हैं, शॉक्स लगते हैं, उनको कम करने के लिए किसका यूज किया जाता है? दोस्तों जी आर जी आर एस पी का यूज किया जाता है, जो रबड़ पैड होती है। तो option A is the right answer, G R S P यानी कि ग्रूव्ड रबर शोल प्लेट। ये मैनुअल में भी देख सकते हो आप और इसका यूज भी बताया इसमें इन्होंने। Groove rubber sole plate absorb the high frequency vibration shocks and reduce noises. दोस्तों मेरा इसमें जो इंग्लिश पीवे मैनुअल की जो स्क्रीनशॉट्स ऐड करने का सबसे पहला तो रीज़न ये है कि इससे एक ऑथेंटिक चीज़ अपने पास प्रूफ के साथ होती है कि कई बार क्या होता है ना कि नॉलेज आपने भी देखा होगा, जो आपके गैंग में या आपके स्टेशन पर जो पुराने जो एम्प्लॉयज़ है, जो पढ़े लिखे ज़्यादा नहीं है, जिनका प्रमोशन नहीं हो सका क्वालिफिकेशन की वजह से, फिर भी उनको नॉलेज है क्योंकि उन्होंने काफ़ी दिनों तक ट्रैक पर काम किया है, पर उनको थ्योरी के बारे में कुछ भी मालूम नहीं है। अभी क्या ए आर सी का क्या नंबर होना चाहिए, सिक्सटी के जी टू सिक्सटी के जी, अगर स्लीपर सिक्सटी के जी सिक्सटी के जी रेल है तो उस पर कौन सी ए आर सी लगानी चाहिए, कौन सा लाइनर लगाना चाहिए, इनकी नॉलेज उनको नहीं है। पर अगर प्रैक्टिकली काम की बात करें तो वो ऑटोमेटिकली उठा के दे सकते हैं भाई ये चीज़ यहाँ पे लगेगी, उनको नॉलेज ज़्यादा है। पर दोस्तों एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आपको थ्योरेटिकल नॉलेज होना ज़रूरी है, भले आपको प्रैक्टिकल नॉलेज हो या नहीं हो, वो आपको ट्रेनिंग में दे दी जाती है। ओनली एग्ज़ाम में आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज देखी जाती है, तो इसलिए आपको इन चीज़ों के बारे में अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ प्रैक्टिकल नॉलेज होने से काम नहीं चलने वाला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 29। चिपके हुए अछूत जोड़ों का डैश का उपयोग करके विकसित किया गया है। यानी कि जो ग्लूड इंसुलेटेड जॉइंट होते हैं वो किसके द्वारा डेवलप हुए हैं, वो हैं दोस्तों resin adhesive. Option A is the right answer. Manual भी देख लेते हैं एक बार। जैसा कि आप देख सकते हैं glued insulated joints have been developed using resin adhesives. तो option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 30। डैश सभी गर्डर पुलों इवन डेक स्लैब के बिना pre stressed concrete girder bridge सहित पर उपलब्ध कराना कराया जाना चाहिए, चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो। यानी कि चाहे तो माइनर ब्रिज हो चाहे मेजर ब्रिज हो, एटलीस्ट क्या चीज़ उसमें प्रोवाइड करवानी करवानी चाहिए, ऑप्शन में दे रखी है उनमें से। दोस्तों गार्ड रेल प्रोवाइड करवानी होती है at least. Option B is the right answer. You can see PV manual also. और दोस्तों इंग्लिश वाला पीवे मैनुअल लगाने का ये रीज़न है कि क्योंकि इंग्लिश को जब किसी भी क्वेश्चन में मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है लैंग्वेज की वजह से, तो फाइनल जब उस पर ऑब्जेक्शन उठाया जाता है तो इंग्लिश वाले को ही प्रेफरेंस दी जाती है। तो मैं हिंदी में एक्सप्लेन कर देता हूँ और इंग्लिश वाला स्क्रीनशॉट ऐड करता हूँ, आप देख सकते हो।
चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का solution. Guard rail should be provided on all girder bridge including prestressed concrete girder bridge without deck slab with whether major और माइनर। चाहे तो मेजर ब्रिज हो चाहे माइनर ब्रिज हो, सभी प्रोवाइड करवानी चाहिए गार्ड रेल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number thirty one, in situ की गई थर्मिट वेल्डिंग को दो क्लैंप के साथ जोगल पिस प्लेट पिस प्लेटेड किया जाएगा और यूएसएफडी द्वारा अच्छे से अच्छे के रूप में परीक्षण किए जाने तक डैश लंबाई के लकड़ी के ब्लॉकों पर समर्पित होगा। यानी कि थर्मिट वेल्डिंग की जाती है इन इन सिचुएशन में तो दो क्लैंप के साथ जोगल पिस प्लेट लगाई जाती है और एक वुडन वुडन ब्लॉक होता है तो वो कितनी लेंथ होती है उसकी उसी के उसके नीचे रखा जाता है। तो दोस्तों उसकी होती है thirty to four fifty M M. Option A is the right answer. You can see PWay manual also. जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है, thermite welding done in in situ shall be joggled piece plated with the two clamps and supported on wooden blocks on length 350 to 450 mm। यहाँ पे मेंशन किया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, question number thirty two, in welded rails S W R stands for. दोस्तों मुझे तो लग रहा है इस पेपर में ऑलमोस्ट सभी फुल फॉर्म्स पूछ ली गई है। काफ़ी सारी फुल फॉर्म्स पहले 25 क्वेश्चन में आ गई थी, अभी फिर आ गई है। SWR का मतलब क्या होता है दोस्तों? साउथ वेस्टर्न रेलवे मत कर देना इसमें, इसका मतलब होता है शॉर्ट वेल्डेड रेलवे। इस ऑप्शन में दिया भी नहीं था, शॉर्ट वेल्डेड रेल होता है SWR का मतलब। ये देखो इससे मिलते जुलते ही दिए इन्होंने नाम, तो कंफ्यूज नहीं होना इनमें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, दो सौ पचास मीटर से अधिक की वेल्डेड रेल की लंबाई कहलाती है। दोस्तों एल डब्ल्यू आर कहलाती है, C W R continuous welded rail या long welded rail. Option A is the right answer. इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती थी, एल डब्ल्यू आर की फुल फॉर्म होती है लॉन्ग वेल्डेड रेल। ट्रैक नवीनीकरण कार्यों में टी आर आर का मतलब क्या है दोस्तों? थ्रू रेल रिन्यूअल होता है टी आर आर का मीन्स। टी आर आर की फुल फॉर्म पूछी है तो थ्रू रेल रिन्यूअल होता है। Option B is the right answer. Question number thirty four, option B is the right answer. Question number thirty five, प्राथमिक नवीनीकरण क्या है? Primary renewal. दोस्तों प्राइमरी रिन्यूअल जो क्लास वन मटेरियल के साथ रिन्यूअल किया जाता है, एकदम नए मटेरियल के साथ, वो प्राइमरी रिन्यूअल होता है। और जो क्लास सेकंड मटेरियल के साथ रिन्यूअल किया जाता है वो सेकेंडरी रिन्यूअल होता है। ये भी याद रखने लायक चीज़ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जब बकलिंग हुई है तो ट्रैक के लिए आपातकालीन मरम्मत डैश के पर्यवेक्षण के तहत कम से कम भाग लेने के लिए हुई है। दोस्तों एटलीस्ट JE पीवे वहाँ पे होना चाहिए। Option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, दक्षिण पश्चिम रेलवे के वर्तमान महाप्रबंधक है। दोस्तों ये क्वेश्चन इसमें इसलिए पूछा गया है क्योंकि मैसूर डिवीजन दक्षिण पश्चिम रेलवे के अंतर्गत आता है। आप भी जिस डिवीजन में सेवा कर रहे हो उस डिवीज़न के डीआरएम, जीएम, इन सभी के आपके बारे में आपको उनका नाम पता होना चाहिए। रेलवे बोर्ड के जो पोस्टेड है, वैसे ये जीके टाइप के क्वेश्चन हो गए, पूछे नहीं जाते हैं, पर इसमें पूछा है तो आप भी याद रख लेना। अजय कुमार सिंह तो इसके पहले थे साउथ वेस्टर्न रेलवे के जीएम, और अभी चेंज होके संजीव किशोरे बन गए हैं। Option C is the right answer. Question number thirty seven option C is the right answer. दोस्तों अजय कुमार सिंह का मुझे इसलिए याद भी है क्योंकि ये ट्रैकमैन्स के लिए काफ़ी वेलफेयर के लिए इन्होंने काफ़ी वो किया था। इन्होंने रेलवे बोर्ड को एक लेटर भी लिखा था टेन थाउजेंड रिस्क अलाउंस करने के लिए ट्रैकमैन्स का, और इनके अंडर में जितने भी ट्रैकमैन्स की फाइल की थी चेंज ऑफ वगैरह के लिए, उनको सभी को इन्होंने अप्रूव दिया था। साउथ वेस्टर्न रेलवे के एम्प्लॉयज़ इनको भगवान की तरह मानते हैं, सभी की इन्होंने काफ़ी हेल्प की थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, OMS क्या है? ओएमएस है दोस्तों ऑसिलेशन मॉनिटरिंग सिस्टम, तो option A is the right answer. Question number thirty A thirty eight option A will be the right answer. Question number thirty nine, rail के होगिंग को मापने के लिए आवश्यक सीधे किनारे की लंबाई क्या है? दोस्तों एक मीटर होती है रेल के होगिंग को मापने के लिए। Option B is the right answer. Question number forty, creep in axis of dash should be adjusted before the work of lubrication of rail. Rail जोड़ों के श्रयन का काम शुरू होने से पहले डैश से अधिक रेंगना समायोजित किया जाना चाहिए। दोस्तों क्रीप एक्सेस पूछी है जो कि 150 mm होती है। Option A is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 41, ब्रॉड गेज में लाइनों के बीच की मानक दूरी क्या है? दोस्तों ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, 1676 होती है। Option B is the right answer. Question number 42, उच्च स्तरीय यात्री रेलवे प्लेटफॉर्म की रेल स्तर से अधिकतम ऊंचाई। दोस्तों ये क्वेश्चंस काफ़ी कन्फ्यूजन के लिए कंफ्यूज करने के लिए पूछे जाते हैं, इनसे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं, वो आप एक बार सभी देख लेना। प्लेटफॉर्म से रिलेटेड, उसकी हाइट से रिलेटेड, कभी तो कोपिंग का पूछता है, कभी वाल का पूछता है। बात करें इसकी rail level to high level passenger platform, rail level से उसकी कितनी हाइट होती है, एट फोर्टी होती है maximum. Option C is the right answer. PV manual देख लेते हैं, जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है फर्स्ट पॉइंट में, horizontal distance from centre of track to face of goods platform coping. ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है। इसमें मैक्सिमम तो होती है सिक्सटीन एटी एम एम और मिनिमम होती है sixteen seventy M M. Horizontal distance from centre of track to face of any platform wall. दोस्तों एक गुड्स, ये जो अभी मैंने बताया था ना horizontal distance from centre of to track track to face of goods platform, ये पैसेंजर प्लेटफॉर्म के लिए भी सेम ही होती है, सिक्सटीन एटी सिक्सटीन सेवेंटी। और बात करें इसकी horizontal distance from centre of track to face of any platform wall, platform wall का पूछा है, पहले प्लेटफॉर्म कोपिंग का पूछा था। प्लेटफॉर्म वाल के लिए तो उन्नीस सौ पाँच एम एम मैक्सिमम, सोलह सौ पचहत्तर एम एम मिनिमम। बात करें इस क्वेश्चन की, इसमें पूछा है क्वेश्चन नंबर 42 में height above rail level for high passenger platforms, rail level से उनकी हाइट पूछे पैसेंजर प्लेटफॉर्म की दोस्तों, जो कि होती है मैक्सिमम 840 एम एम और मिनिमम 760 एम एम, इसलिए option C is the right answer. Question number 42 option C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 43, स्टेशन यार्ड में अधिकतम ढाल डैश होनी चाहिए जब तक कि विशेष सुरक्षित उपकरणों को नहीं अपनाया जाता है या विशेष नियम लागू नहीं किए जाते। वन इन फोर हंड्रेड होनी चाहिए। Option A is the right answer yard में। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों 5 जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 45, टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय एथलीट का नाम? दोस्तों नीरज चोपड़ा है। ये एकमात्र खिलाड़ी थे अभी जो लास्ट ओलंपिक हुआ था टोक्यो में, उसमें गोल्ड मेडल दिलाने वाले भारत को। और बात करें हिस्ट्री की, पूरी हिस्ट्री में इंडिया की में एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा। उनका सपना था जो फ्लाइंग सिख थे, मिल्खा सिंह का सपना था कि कोई एथलेटिक्स में भारत के लिए गोल्ड लेके आए, वो सपना नीरज चोपड़ा ने पूरा किया था। इसको गोल्डन बॉय के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 46, भारत में पहली यात्री ट्रेन कब चलाई गई थी? दोस्तों अठारह सौ तिरपन में चलाई गई थी, मुंबई टू ठाणे के बीच में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 47, वर्तमान रेल मंत्री कौन है? दोस्तों वर्तमान रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव और पहले थे Piyush Goyal. Option B is the right answer. Question number 47 option B will be the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 48, भारत के राष्ट्रपति कौन है? दोस्तों भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है। अब देखो बहुत इजी लेवल है अभी तक तो पेपर का, आगे का कुछ कह नहीं सकते। काफ़ी इजी क्वेश्चंस पूछे हैं, फुल फॉर्म्स वगैरह पूछे, जीके के भी क्वेश्चन डाल दिए, L W R C W R की इनकी फॉर्म फुल फॉर्म पूछी, इससे ज़्यादा क्या पूछेंगे यार। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 49, current chief minister of Karnataka. दोस्तों कर्नाटका का चीफ मिनिस्टर शायद बसवराज बोम्मई है, if I am not wrong, शायद option C is the right answer, Basavaraj Bommai है। पहले सिद्धारमैया थे, बी एस येदियुरप्पा भी थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे ऊंचा बांध है? दोस्तों जी के क्वेश्चन काफ़ी पूछे हैं इसमें। टिहरी बांध सबसे ऊंचा बांध है, option B is the right answer. दोस्तों 15 मिनट का वीडियो हो चुका है और इतनी कंटिन्यूटी नहीं रहती पढ़ने में ना पढ़ाने में, तो <laughs> आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिएगा Rail Info TV, और अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है, मेरा कुछ मतलब वीडियो की वो अच्छी लगती है क्वालिटी जो भी हो, तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और अगर कहीं भी किसी भी प्रकार की कमी लगे आपके सजेशन टॉपिक के बारे में, वीडियो बनाने के बारे में, वो आप बिल्कुल comment करके बता सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई भी comment करता है और फीडबैक देता है। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, टाटा बाय बाय।